For 7 plus band in IELTS and PTE exam, do these structures carefully. Structure daily dose 1. Supposed to. ये काफ़ी यूज़ होता है राइटिंग और स्पीकिंग में। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए इसे समझने की कोशिश करते हैं। मान लिया आपका छोटा भाई या बहन या कोई मित्र आपसे रूड तरीके से बात करे तो आप हिंदी में उसे क्या कहेंगे? तुम्हारा मेरे साथ इस तरह से बात करना नहीं बनता, यानी कि तुम इस तरह से मेरे साथ बात नहीं कर सकते। तो उस जगह पे आप ये बोल सकते हैं, you are not supposed to talk to me like this. ये भी सभी को पता है कि आम जनता को सुख सुविधाएँ मुहैया करवाना सरकार का काम है, स्थानीय प्रशासन का काम है। तो ऐसे में अगर आप कुछ इस तरीके की लाइन बोलना चाहते हैं कि स्थानीय प्रशासन को ये सुनिश्चित करना बनता है कि आम जनता को सुख सुविधाएँ मिलें, तो इंग्लिश में आप कहेंगे local government is supposed to ensure basic amenities for public. अब कई बच्चों को अच्छी खाने पीने की आदतें नहीं होती, तो ऐसे में अगर हमें उन्हें कहना हो कि तुम्हारे माता पिता को ये तुम्हें ये सिखाना चाहिए था, उनका तुम्हें इस तरह की आदतें सिखाना बनता था, तो इंग्लिश में हम उसे कैसे कहेंगे? Your parents were supposed to teach you regarding good eating habits. तो ये पास्ट में सेंटेंस बनेगा। एक आखिरी एग्जाम्पल से और समझते हैं। समाज के नियम कानून होते हैं और जो समाज के नागरिक होते हैं उनका उन सभी नियम कानूनों को पालन करना बनता है, उनके साथ चलना बनता है। तो ऐसे में इंग्लिश में आप क्या कहेंगे? All citizens are supposed to abide by the rules and regulations of society. तो ये थी कुछ परिस्थितियाँ जिनमें आप सपोज टू का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे प्रैक्टिस कीजिए और कुछ एग्जाम्पल्स खुद भी बना के देखिए ताकि ये आपके ग्रामेटिकल स्किल सेट का हिस्सा बन सके और आपको IELTS और पीटीई जैसे एग्जाम में या फिर spoken english में हेल्प करे। You can also watch videos on vocab building, basic grammar, IELTS and PTE preparation, visa education. Write example sentences and your queries in comments. Keep watching and take care.